Hello friends, entertainment की खबरी लेकर मैं हूँ श्रया आपके साथ और सबसे पहले बात करेंगे बॉलिवुट के वन अफ दे मोस्ट होट टॉपिक्स की जो की है रनबीर सिंग और दिपिका पादु कोन की बेटिंग रनबीर सिंग ने दिपिका को घुटनों पर बैट कर पहनाई अंगूठी जिस बात पर इमोशनल हुई दिपिका अपने आसुर रोक नहीं पाई दिपिका पादु कोन और रनबीर सिंग की शादी इंदिनों बॉलिवुट का ही नहीं बलकि पूरे देश का सबसे चर्चित मुद्दा बना हुआ है इटली में दिपिका और रनबीर की शादी के फंक्शन धूमधाम से शुरू हो चुके हैं रनबीर दिपिका ने परिवार की मौजूद्गी में सगाई कर ली है डेकन क्रोनिकल्स के रिपोर्ट की मताबिक रनबीर सिंग ने घुटनों पर बैट कर अपनी लेडी लव दिपिका पादुकोन को अंगूठी पहनाई सगाई के दोरान रनबीर ने दिपिका के लिए एक स्पीच तयार की जिसे सुनने के बाद अक्ट्रिस एमोशनल हो गई रनबीर सिंग ने दिपिका पादुकोन के लिए अपने प्यार को कभी नहीं चिपाया सगाई के दौरान उन्होंने सभी महमानों की मौजूद्गी में दिपिका के लिए अपने प्यार को बया किया गुटनों पर बैट का रंगूठी पिलाने के बाद रनवीर ने अपनी स्पीच के जरीए दिल की बात सामने रखी खबरों के मताबिक रंवीर सिंग की बाते सुन दिपिका ना सिर्फ एमोशनल हुई बलके अपने आसू नहीं रोक पाई दिपिका को एमोशनल होता देख रंवीर सिंग ने उन्हें कले से लगा लिया और अब बात करेंगे अर्जुन कपूर और मलायका अरोडा की फाइनली अर्जुन कपूर के साथ शादी पर मलायका अरोडा ने बातचीत करी बॉलिवूर्ड में जहां इन दिनों शादी का दौर चल रहा है वही अफैर को लेकर भी कई किस्से सुर्खियों में है ऐसा ही कुछ एक किस्सा है अर्जुन कपूर और मलायका अरोडा के अफैर का जिन्हें लेकर खबरे जोरो पर हैं कि दोनों बहुत जल्द शादी के मंधन में बन सकते हैं पिशले दिनों मलायका के बर्डे पार्टी से लेकर दिवाली पार्टी तक में अर्जुन और मलायका साथ नजर आए मलायका ने एक अकबार से हुई बाच्चीत में अपने इस रिलेशन्शिप को लेकर काफी कुछ कहा अब मलाइका ने अर्जुन के साथ शादे की इन अफवाहों पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है मलाइका ने एक अकबार से कहा मैं अपने पर्सनल सवालों का जवाब नहीं देती इसलिए नहीं कि मुझे जवाब देने में शर्म आती है या फिर कुछ और बलकि सिर्फ इसलिए कि मैं अपनी पर्सनल लाइफ को डिसकस करने को लेकर कमफरटिबल नहीं हूँ और मेरी जिंदगी में जो कुछ भी हो रहा है सभी को इस बारे में पता है मुझे इसे लेकर बात करने की जरूरत नहीं है मैं अपनी लाइफ इंजॉई कर रही हूँ और मैं बेहत खुश हूँ आज की एंटर्टेंट्मन की खबरों में मेरे साथ इतना ही I'll meet you in the next episode with some more masala और अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइफ कीजे और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजे थैंक यू